हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूँ रूपा, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पे एक बार फिर से। सो गाइस, I am sure कि आप लोगों ने भी Diwali की कुछ ना कुछ शॉपिंग तो स्टार्ट कर ही दी होगी। सो, मैंने भी कुछ कुछ order करे थे जो कि मुझे पार्सल्स रिसीव हो चुके हैं। तो आज मैं इस ब्लॉग में आपके साथ वही सारी चीज़ें शेयर करूँगी कि मैंने क्या क्या चीज़ें मंगाई हैं। सो, मैंने मंगाई है अमेज़ोन से भी, Flipkart से भी और मीशो से भी कुछ कुछ चीज़ें। तो वो सारी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगी और उससे आपको भी आइडिया मिल जाएगा कि क्वालिटी कैसे आ रही है और क्या क्या चीज़ें हम भी order कर सकते हैं अपने घर के लिए, है ना। सो, उससे पहले यहाँ पे मैं आ, कुछ अपने स्किन केयर कर रही थी, तो सोचा आपके साथ वो भी शेयर कर लूँ। जैसे आप लोग जान ही रहे हैं, हम फैमिली ट्रिप पे गए थे, वहाँ से आने के बाद मेरे फेस में पिंपल्स हो गए थे। सो, उसके लिए यहाँ पे मैं घरेलू नुस्खे कर रही हूँ। सिंपल सी चीज़ लिए हैं, अपने घर से ही लिए हैं और वो है एलोवेरा, जैसे आप लोग देख चुके हैं। तो उसको मैंने बस कट कर लिया है दो पीसेस में और बस फेस में सारे जेल को अप्लाई कर दिया है। चार से पाँच मिनट रगड़ा है फेस पे। Then इसको हाथों से मसाज किया है। जिस टाइप का भी आपको मसाज आता है अपने फेस के लिए, जो भी आप कर सकते हो वो आप कर सकते हो। काफ़ी अच्छा रिजल्ट अगर आप इसको रेगुलर करते हो ना, तो काफ़ी अच्छा ग्लो भी फेस में देखने को मिलता है।
और गाइस ये आप देख सकते हो मेरी स्किन बहुत ही अच्छे से सारे एलोवेरा जितना भी मैंने लगाया ना जेल, वो सारा अब्जॉर्ब कर लिया स्किन ने और बहुत ही अच्छे से, मतलब बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि मैंने कोई अभी नेचुरल चीज़ें अप्लाई करी है फेस में। बहुत ही अच्छे से सूख जाता है, बहुत अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेता है स्किन हमारे और बिल्कुल भी आपको चिपचिपाहट नहीं फील होगा। आप इसको दिन भर लगा रहे ऐसा करने दो, कोई दिक्कत नहीं है। और अगर रात में अप्लाई कर रहे हो तो रात भर के लिए भी छोड़ सकते हो। और इसमें आप विटामिन ई, ग्लिसरीन ये सारी चीज़ें भी ऐड कर सकते हो। और क्योंकि विंटर आ रहा है तो बहुत ही अच्छा एक मॉइस्चराइज़र बन सकता है ये।
सो, ये रहे मेरे एट पार्सल जो कि मुझे तीन दिन के अंदर रिसीव हुए हैं। एक्चुअली गाइस कोई आइडिया नहीं है कि कौन से बॉक्स में क्या होंगे, क्योंकि तीन तीन जगह से मैंने order करे हैं और तीनों के पार्सल मुझे रिसीव हो चुके हैं। और एक पहले ही रिसीव हुआ है जो मैंने अनबॉक्स कर दिया था, तो वो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ इस वीडियो में, नेक्स्ट टाइम शेयर करूँगी। और गाइज़ ये टक टक की जो आवाज़ आ रही है ना, प्लीज़ आप लोग इसको इग्नोर करना, क्योंकि घर में थोड़ी सी काम चल रही है रिपेयर की। और चलो छोटे वाले बॉक्सेस स्टार्ट करते हैं और मिलके अनबॉक्स करते हैं सारे बॉक्सेस को। तो सबसे पहले ये जो पार्सल था ये मीशो से मैंने मंगाया था, एक सौ पीस है, बहुत ही प्यारा सा था गोल्डन कलर में। और इसकी प्राइस जो है वो वन डबल नाइन अभी शो कर रहा है, बट जब मैंने order करा था ना, साइड में आपको पिक्चर दिख जाएगा, तो जब मैंने order करा था ना तो मैंने इससे भी कम में order करा है। तो थोड़े से थोड़े बहुत प्राइस जो है फ्लक्चुएट करते रहते हैं।
सो, ये शो पीस आपको 200 के अंडर आपको मिल जाएगा और क्वालिटी बहुत हाई भी नहीं है, बहुत लो भी नहीं है, अच्छी है। आ, आप इसको आराम से कहीं पे भी रख सकते हो और बहुत ही क्यूट लगने वाला है छोटा सा। सो, चलो दूसरे बॉक्स को ओपन करते हैं हम और देखते हैं इसमें है क्या। ओके गाइस, तो ये कोई Diwali के लिए डेकोर आइटम नहीं थी, ये मैंने खुद के लिए मंगाया था, जो कि है carmesi का बॉडी मिनी रेज़र और carmesi का ही फेशियल रेज़र, जो कि मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ करूँगी। काफ़ी सारे रिव्यूज़ देखे थे और बहुत ही डर रही थी मैं, कभी यूज़ नहीं किया है तो फर्स्ट टाइम यूज़ करूँगी तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। बट मुझे अभी भी डाउट है कि कुछ ना हो जाए। तो उसके साथ ये carmesi का ही प्री और पोस्ट फेशियल सेविंग बाम भी था अवेलेबल, तो मैंने वो भी order Kiya है, रिव्यू देख करके किया है। तो जब भी मैं ट्राई करूँगी, जल्दी तो नहीं करूँगी, बहुत सोच समझ के करने वाली हूँ, तो जब भी करूँगी तो आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। सो, चलो चलते हैं हमारे थर्ड बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं। और गाइज़ इस बॉक्स से तो निकली है बहुत ही बढ़िया चीज़, जो कि मैंने अमेज़ोन से order Kiya है। ढाई सौ से तीन सौ के अंडर ही आपको मिल जाएगा। बहुत ही प्यारा, जिसको हम अपने मंदिर को डेकोरेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। लोटस वाला है डिज़ाइन इसका, बहुत ही प्यारा सा, मोटी वाली धागा से इसको बनाया गया है। बहुत हाई क्वालिटी तो नहीं बोलेंगे, लेकिन भी बहुत प्यारा लग रहा था ये देखने में। और इसको लगाने के बाद ना हमारा मंदिर और भी बहुत ही सुंदर लगने वाला है। तो इसको मैंने एज it is रख दिया है और मुझे तो बहुत पसंद आया गाइज। आप लोग भी Comment में ज़रूर बताना कि आप लोगों को ये कैसा लगा। तो चलो ओपन करते हैं हम अपना नेक्स्ट बॉक्स। वेल गाइज, तो ये मैंने मंगाया था paraffin का वैक्स floating candles, जो कि रोज़ शेप में है और इसका फ्रेगरेंस भी काफ़ी अच्छा आ रहा था, एकदम रोज़ का ही फ्रेगरेंस लग रहा था। तो ये टोटल एट पीसेस का सेट था, जिसका प्राइस थ्री फोर्टी नाइन पड़ा था। थोड़ा सा ज़्यादा था बट मैंने order Kiya क्योंकि इस बार डेकोरेशन के लिए मुझे Diwali में चाहिए थी छोटी छोटी चीज़ें, जिससे मेरा मंदिर स्पेशली पूजा घर थोड़ा सा अच्छा लगे। और उसके बाद ये मैंने मंगाया Diya Shape बाउल, जो कि आराम से आपको दिख जाएंगे। अगर आप Diwali डेकोरेशन सर्च करोगे ना तो सबसे पहले आपको यही दिखेंगे। और Flipkart वालों ने लिटरली ठग दिया मुझे। मैंने थर्टीन दिया वाले बाउल मंगाए थे बट यहाँ पे ओनली एट दिया वाले बाउल आए हैं। और गाइज़ मैं आपको बताऊँ, जो मैंने रोज़ floating candles मंगाया ना, मैं स्पेशली इसी के लिए मंगाया था मैंने। सो, चलो कोई बात नहीं, अब क्या ही कर सकते हैं, रिटर्न मारेंगे और फिर नेक्स्ट टाइम फिर से order करेंगे, देखते हैं कितने दिया वाले बॉल वो भेजते हैं। तो मत करो यार Flipkart वालों ऐसे। सो गाइज चलो नेक्स्ट पार्सल ओपन करते हैं। तो ये मैंने मंगाया है meesho से, जो कि है स्टोरेज बास्केट। काफ़ी अच्छा यूज़ आता है ये सब चीज़ों का और थ्री का सेट है ये। अभी इसका प्राइस है वन वन नाइन, बढ़ गया है गाइज़। जब मैंने मंगाया था ना तो ओनली सेवेंटी नाइन रुपीज़ का था ये और काफ़ी अच्छी क्वालिटी आई है। तो चलो अब बड़ा वाला डब्बा हम खोलते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या है।
वैसे गाइज़ मुझे पता है कि इस बॉक्स में क्या हो सकता है, तो मैंने मीशो से ही मंगाया था एक प्लास्टिक स्मॉल स्टोरेज बॉक्स जो कि ड्रॉवर जैसा है, बट मैंने सोचा नहीं था कि ये इतना ज़्यादा छोटा आएगा, क्योंकि पिक्चर में तो ये अच्छा ही दिख रहा था, मतलब थोड़ा सा चौड़ाई वगैरह सब अच्छी लग रही थी, तो मैंने मंगाया। और ये प्राइस भी बढ़ा है क्योंकि मैंने कम में ही मंगाया था, अंडर टू हंड्रेड मैंने मंगाया था, मुझे याद है। और ये मैंने आ, सोचा कि मैं रिटर्न कर दूं, बट फिर मैंने सोचा कि जैसे हमारे पूजा रूम में छोटे छोटे डब्बे होते हैं, जैसे चंदन के डब्बे हो गए, पीला चावल हम रंग करके रखते हैं, घी के डब्बे हो गए, तो वो सारी चीज़ें हम इसमें आराम से रख सकते हैं और ये ईजीली हम निकाल भी सकते हैं। देखो इसमें ड्रॉअर जैसे भी बने हुए हैं, तो काफ़ी अच्छा लगा मुझे ये चीज़ें सोच करके, तो इसीलिए मैं रिटर्न नहीं कर रही हूँ। तो गाइज़ आप लोगों को कैसा लगा ये छोटा सा प्यारा सा ड्रॉअर, तो Comment में ज़रूर बताना। और लिंक सारे के आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। हाँ, मीशो के कोड होते हैं और जब भी सर्च करो ना तो सेम चीज़ें मिलती नहीं है, तो आप सर्च करोगे तो आपको आराम से मिल जाएंगे। तो चलो नेक्स्ट बॉक्स में देखते हैं कि क्या है। सो नेक्स्ट वाले बॉक्स में जो पार्सल आया है वो Flipkart से था। और गाइज़ ये दिया मैंने, देखो पिक्चर में आपको दिख रहा है, इस तरीके का मैंने order करा, लेकिन ये फिर से ठग दिया इन्होंने। और ये पॉम पॉम वाले कैंडल भेज दिए floating candle के साथ, जो कि मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लग रहे थे, बट सोचूंगी कि रखूं या नहीं रखूं। और उसके साथ रंगो रंगोली बनाने के लिए ये Rangoli powder मैंने order Kiya था Flipkart से ही, लेकिन इसकी क्वालिटी आप देख सकते हो, इतनी धूल लगी हुई थी ना गाइज इसमें, मैं क्या ही बताऊं। इनको मैंने पोंछ लिया है, उसके बाद मैं वीडियो ले रही हूँ और अभी भी आप देख सकते हो कि कैसा दिख रहा है इसका डब्बा, कैसा दिख रहा है, कितना गंदा सा लग रहा है। लेकिन आ, क्या करें, डब्बा से क्या करना है, कलर बहुत सारे थे इसमें, तो इसलिए मैं इसको रख रही हूँ। और Diwali में पता चलेगा कि कैसे वर्क करते हैं ये। तो गाइज़ इतनी सारे पार्सल्स थे आज के मेरे, और भी कुछ कुछ order करेंगे और आपके साथ शेयर करेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में। सो चैनल पे बने रहिएगा और बने रहने के लिए चैनल को Subscribe करना ज़रूरी है, है ना। सो लाइक कर देना और सारे के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे। So thank for watching, bye bye, take care.